Hello friends, I am Aprati, welcome back to our channel plantss space. आज हम बात करेंगे कोलियस प्लांट के बारे में और एक छोटी सी जानकारी देंगे विद रिजल्ट, तो वीडियो को आप पूरा देखिएगा। ये प्लांट हम आपसे कई बार शेयर कर चुके हैं और अब आपको इसकी कंडीशन अच्छी नहीं दिखाई दे रही होगी, लेकिन फिर भी हम आपको इसके बारे में एक ऐसी जानकारी देंगे जिससे आपका प्लांट ऐसा ना हो। ये पॉट बंदरों ने गिराकर तोड़ दिया था, जिसमें ये पूरा टूट गया था। तो हमारे पास उस समय कोई नया पॉट नहीं था, फिर हमने इसको रिपॉट भी नहीं किया और इसी को ही धागे से बांध दिया था। ऐसा का ऐसे ही ये रहा और ग्रोथ करता रहा। काफ़ी अच्छे से इसने ग्रोथ की थी, आप प्रीवियस वीडियोज़ में चेक कर सकते हैं। तो इसमें देखिए इस तरह से यहाँ से क्रैक पूरा ही ये क्रैक हो चुका था। तो इसको हम डिस्टर्ब इसीलिए नहीं किया क्योंकि इसका डोरमेंसी पीरियड आ रहा था, तो फिर कोई ज़रूरत ही नहीं थी इसको बदलने की। तो अब फरवरी में हम इसको रिपोर्ट करेंगे तो आपसे ज़रूर शेयर करेंगे। बाकी ये प्लांट तो कटिंग से इजीली ग्रो हो जाता है, तो आप नई कटिंग से इनको ग्रो कर सकते हैं। और ये बहुत नाजुक होती हैं इनकी कटिंग्स, हल्का सा ही इस पर अगर हाथ भी आपका लग जाता है तो ये टूट जाती हैं, तो इसको थोड़ा ध्यान से ही रखिए। तो ये प्लांट ऐसा क्यों हुआ है? तो सर्दियों में कोलियस प्लांट अगर खुले में रखा हुआ रहता है तो ये कुछ इस तरह से हो जाता है। और हमारे गार्डन में इतने ज़्यादा प्लांट्स हैं कि हम किस किस पौधे को बचाएंगे, तो इसीलिए हम इन पर ज़्यादा ध्यान नहीं देते हैं, सोचते हैं फरवरी में फिर से इनकी कटिंग्स ग्रो कर लेंगे। लेकिन आप में से बहुत से लोगों के घर कुछ ही प्लांट्स होंगे तो वो इनको संभाल सकते हैं, देख रेख कर सकते हैं। तो देखिए खुले में रखा हुआ रहता है तो इसकी पत्तियाँ सिकुड़ जाती हैं, थोड़ा श्रंक हो जाती हैं, तो कुछ अच्छा दिखाई नहीं देता है और खाली खाली प्लांट हो जाता है। ज़्यादातर पत्तियां सूख कर नीचे झड़ जाती हैं, तो ये देखने में बिल्कुल अच्छा नहीं लगता है। ये दूसरा एक ऐसे ही ये पॉली बैग है, प्लास्टिक बैग है, इसी में ही ये लगा हुआ है। कटिंग हमने लगा दी थी, इसमें तुलसा जी लगी हुई है, एक गुलमोहर का पौधा लगा हुआ है। गुलमोहर के बारे में भी एक क्वेरी आई थी कि हमें इसकी जानकारी दीजिए। तो अभी गुलमोहर प्लांट का डोरमेंसी पीरियड है, ग्रोथ नहीं करेगा, सारी पत्तियां गिरा देगा, तो अभी आप इसमें कुछ मत कीजिए, बस हल्की सी वाटरिंग कीजिए। तो इसमें ये एक कटिंग लगा दी थी, देखिए ये भी अच्छे से चल रही है, इसकी पत्तियाँ फिर भी थोड़ी ठीक हैं क्योंकि ये थोड़ा साइड में रखा हुआ रहता है। तो इस तरह से क्या है, इसका मेन जो आपको ध्यान रखना है सर्दियों में कि इसको आपको खुली हवा से बचाना है। तो ये है वो गुलमोहर का पौधा जिसमें अभी ग्रोथ नहीं है, सारी पत्तियां इसकी झड़ चुकी हैं। तो इसको लेकर भी हम आगे आपसे वीडियो ज़रूर शेयर करेंगे, जो कि हमने ये सीड से ही ग्रो किया था। अब आपको दिखाते हैं हमारे दूसरे प्लांट्स, जो कि नीचे वाला गार्डन है, वहाँ पर बहुत सारे बड़े-बड़े पेड़ भी लगे हुए हैं, तो उनके पास में ही हमने कुछ कटिंग्स ऐसे ही ग्रो कर दी थी। तो अब आप इनकी हालत देखिए, ये कितने अच्छे से ग्रोथ कर पा रहे हैं। क्यों? क्योंकि यहाँ पर इनको डायरेक्ट हवा नहीं लगती है, यानी कि ऊपर की तरफ पेड़ है तो नीचे पाला भी नहीं आ पाता है और ये साइड में लगा हुआ है तो इस पर ज़्यादा ठंडी हवाएं भी नहीं आ पाती हैं। तो अब इससे आपको क्या सीखने के लिए मिलता है कि जैसे ही सर्दियां शुरू होने वाली हों, यानी कि लगभग अक्टूबर नवंबर से आप प्लांट को शेड में रख सकते हैं, यानी कि इसको धूप की ज़रूरत नहीं होती है सर्दियों में। लेकिन अगर आप इसको गर्मियों में धूप नहीं देंगे तो ये प्लांट लैगी हो जाते हैं और देखने में खूबसूरत नहीं लगेंगे, पत्तियां भी दूर दूर आती हैं तो वो देखने में अच्छा नहीं लगता है। तो गर्मियों में आप इसको सेमी शेड में रखिए, यानी कि हल्की धूप इसको ज़रूर मिलनी चाहिए, नॉर्मल टेम्परेचर जो होता है। तो और जो सर्दियों में है, सर्दियों में आपको इसको धूप से, धूप में आप रख सकते हैं, बाकी जहाँ पर धूप आती हो, लेकिन ठंड से बचाना है। रात का पाला जो ओस पड़ता है, फ्रॉस्ट होता है, तो उनसे आपको इनको बचाना होता है। तो प्लांट बहुत अच्छे से चलेगा और एज इट इज़ रहेगा, जैसे कि आप देख ही रहे हैं हमारा ये प्लांट है। न्यू ग्रोथ भी इसमें अच्छी है, म्यूटेशन हुआ है हल्का सा, कोई कोई पत्ती में ग्रीननेस ज़्यादा आ गई है, तो ये ज़्यादा सर्दियों के कारण इसमें म्यूटेशन हो जाता है, हल्का सा बदलाव हो जाता है, तो इसमें कोई परेशानी की नहीं है, बात नहीं है। बाकी आप इनकी लीफ का साइज़ देखिए, देखिए कितना सही है, बिल्कुल जैसा प्लांट होता है नॉर्मल ऐसा ही है, और देखने में कोई नहीं कह सकता इसको कि इस पर कहीं सर्दी का प्रभाव पड़ा है। दूसरा प्लांट भी हम आपको दिखा देते हैं, जो कि ये भी रीठा का पेड़ जो हमने आपसे शेयर किया था, उसकी फ्रूटिंग शेयर की थी, बिल्कुल उसी के नीचे ये लगा हुआ है। और एक ही प्लांट है, बहुत सारी ब्रांचेज उसमें आई हुई हैं। लीफ साइज आप देखिए, बिल्कुल भी श्रंक नहीं हुआ है, सिकुड़ा नहीं है, और जो इसमें न्यू ग्रोथ है वो भी अच्छे से है। तो आपको इस वीडियो में यही सीखने के लिए मिलता है कि आप सर्दियों में कोलियस प्लांट को ऐसी जगह रखिए जहाँ पर इसको पाला वगैरह, ठंड ठंडी हवा ना मिले। बहुत अच्छे से ग्रोथ करेगा ये, आगे के लिए भी आप याद रखिएगा और अपने आसपास भी अगर आप किसी के यहाँ ये प्लांट हो तो उनको बताइएगा। तो यहाँ पर हम एक्स्ट्रा कटिंग्स ग्रो कर देते हैं, जैसे कि ये यहाँ पर बास्केट प्लांट लगा हुआ है जिसको इंच प्लांट भी कहते हैं, और ये मनी प्लांट की कुछ कटिंग्स थी वो भी हमने एक्स्ट्रा यहीं पर लगा दी थी। जो भी हमारे एक्स्ट्रा प्लांट्स होते हैं वो हम यहीं नीचे वाले गार्डन में ग्रो कर देते हैं। जिसका मन होता है वो कभी-कभी यहाँ से प्लांट्स को चुरा कर भी ले जाता है, लेकिन कोई बात नहीं, जाकर वो अपने घर लगाएंगे ही उसको, तो इससे कोई ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ता है। हमसे एक्स्ट्रा होता है तो हम यहीं बाहर लगा देते हैं। एक और मनी प्लांट की कटिंग हमने लगाई थी, आपसे शेयर भी की थी, और देखिए धीरे धीरे ये बढ़ती जा रही है। रीठा के पेड़ को इसने कवर कर लिया है। रीठा का अभी फ्लावरिंग और फ्रूटिंग टाइम नहीं है, फरवरी से इसमें ग्रोथ स्टार्ट होती है, अभी सर्दियां हैं। तो अगर आप कहेंगे तो एक वीडियो हम नीचे वाले गार्डन पर भी शेयर करेंगे। लीफ कंपोस्ट हमारा तैयार हो रहा है, तो वीडियो अच्छी लगी हो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए, कोई क्वेरी है तो पूछिए। Thank you.